Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kele ki sabji जो कि मैं बनाने जा रही थी। तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोग के साथ ही बनाती हूँ। तो I hope आपको अच्छा। और मैं ये सब्ज़ी मस्टर्ड ऑयल में ही बनाऊँगी। तो फिर तेल में बस मैंने केले को डाला है और अच्छी तरह से मैं बस उसको फ्राई करूँगी। तो गाइज़ मैं बस तेल में डाली हूँ ये पूरा कटा हुआ जितना भी था अकेला। तो फिर मैं उसको रैंडमली फ्राई करूँगी, मतलब एक ऐसा नहीं है कि वन बाय वन मैं पलटूँगी, रैंडमली फ्राई करूँगी और उसको अच्छे तरीके से फ्राई होने दूँगी, क्योंकि मुझे इसको क्रिस्पी नहीं, मुझे को इसको सब्ज़ी बनाना है। तो बस जितना फ्राई हो दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए, बस उतने तक फ्राई करना है। और इसमें यूज़ कर रही हूँ पूरी सब्ज़ी में, जैसे मैंने बताया सरसों तेल, वो बिल्कुल ऑर्गेनिक है, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, जो लोग यूज़ करते हैं उन लोगों को पता होगा। तो फिर बस मैं फ्राई करूँगी, जब फ्राई हो जाएगा थोड़ा सा तो उसके बाद फिर मैं दूसरे मसाला वगैरह यूज़ करूँगी। तो बहुत ही ईजी तरीके से गाइस मैं बता रही हूँ। और फिर मैं खड़ा मसाला में ले रही हूँ, फर्स्ट दालचीनी ले रही हूँ, ज़ीरा ले रही हूँ, देन मेथी, सरसों ब्लैक वाला, ब्लैक मस्टर्ड एंड ये मिर्ची ले रही हूँ चार, क्योंकि तीखा नहीं है ज़्यादा इसलिए। तो जब तक केला फ्राई हो चुका होता है देन उसी कढ़ाई में मैं तेल डालूँगी फिर से। देन जो भी मैंने अभी मसाला दिखाया था आपको, वो सभी मसाला मैं डाल दूँगी। मिर्ची को मैं टू पार्ट में डिवाइड करके डालूँगी। देन उसके बाद थोड़ा सा मतलब वो आवाज़ होता है ना पट पट टाइप से, मतलब पूरा अच्छी तरीके से फ्राई हो जाता है मसाला। तो फिर आ, मैं ऐड करूँगी प्याज। तो प्याज आप अपने अकॉर्डिंग डालेंगे कि आपको कितनी सब्ज़ी चाहिए, कितनी सब्ज़ी के लिए लगेगा, उसके अकॉर्डिंग आप प्याज डालेंगे। तो मैं अपनी फैमिली के लिए बना रही हूँ, तो जितना मैंने फ्राई करा था उसके अकॉर्डिंग प्याज लग जाएगा। तो प्याज तो गलता भी है ना थोड़ा सा, तो फिर मैं उसे अच्छी तरीके से फ्राई करूँगी। और इतना ही फ्राई करना है, आ, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा मतलब उसको नहीं फ्राई करना है, थोड़ा सा फ्राई करना है लाइट ब्राउन तक। देन उसके बाद मैं साइड से अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को भी मैं थोड़ा सा उसको खलबट्टे में रख के कूटूँगी। देन उसके बाद मैं उसको ऐड करूँगी। और आप देख सकते हो मम्मी भी उधर आ, कुछ चढ़ा रही है पतीले में, आई थिंक दूध है वो खौला रही हैं। और मैं इधर सब्ज़ी बना रही थी। तो बस प्याज ऑलमोस्ट हो गया है। मैंने ऑब्जर्व किया है कि जब मैं बैंगलोर में थी तो वहाँ के सब्ज़ी का टेस्ट और यहाँ के सब्ज़ी का टेस्ट में ज़मीन ज़मीन आसमान का डिफ़र है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो भी खाते हैं ऑर्गेनिक खाते हैं, बिल्कुल खेत से तोड़ा हुआ और बिल्कुल ऑर्गेनिक ही रहता है, ऑलमोस्ट ऑर्गेनिक ही रहता है। तो मसाले से लेके सब्ज़ी तक हम लोग सब ऑर्गेनिक ही यहाँ खाते हैं। प्याज सॉफ्ट होने के बाद मैंने ऐड किया है उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने खुद से तैयार करा था। देन उसके बाद आप देख सकते हो मैं हल्दी डाल रही हूँ। देन जो भी आप मसाला यूज़ करना चाहते हो, जो आप रेगुलर मसाला खाते हो वही यूज़ करोगे। मैं हल्दी, देन उसके बाद धनिया पाउडर भी डालूँगी और ये रहा धनिया पाउडर, और उसके बाद में थोड़ा सा गरम मसाला का पाउडर भी डालूँगी।
और मैंने इसमें रेड चिली पाउडर ऐड नहीं किया है क्योंकि अदरक लहसुन के साथ में ही हरी मिर्ची मैंने दो उसमें ऐड कर दिया था कि शायद अगर इनकेस अगर तीखा या फिर थोड़ा स्पाइसी कम हो गया होगा, नॉर्मल स्पाइसी नहीं हो तो थोड़ा सा स्पाइसी हो जाए, क्योंकि लाल मिर्च में बिल्कुल भी आ, मतलब तीखा नहीं था उसमें, तो इसलिए मैंने इसमें कोई लाल मिर्च पाउडर ऐड नहीं किया है। तो उस टाइम ही मैंने डाल दिया था हरी मिर्ची को खलबट्टे में अदरक लहसुन के साथ में। और फिर मैं सभी मसाले को अच्छे तरीके से ऐड करके फिर थोड़ा सा पानी फिर ऐड करूँगी, then अच्छी तरह से मिक्स करूँगी, आप देख सकते हो। तो यही है कि सीक्रेट ऑफ सब्जी टेस्टी बनाने का कि पहले तो अच्छे तरह की सब्ज़ी फ्राई कर लीजिए, then मसाले को अच्छे तरीके से फ्राई कर लीजिए। मसाला को तब तक फ्राई कीजिए कि जब तक का तेल ना छोड़ दे और वो मसाला थोड़ा डार्क ब्राउन जैसा कलर आता है ना, एक डार्क सा वो आ जाए, तो ऑटोमेटिक जब से ही कलर आएगा और तो तेल छोड़ ही देगा क्योंकि वो फ्राई हो चुका होता है। अभी देखिए कितना येलो दिखेगा आपको, और फिर जब फ्राई हो जाएगा तो ऑटोमेटिक कलर चेंज हो जाता है। तो यही है गाइज़। और मैं बहुत बड़ा कुक नहीं हूँ, मैं जो बस बना रही हूँ घर में, यहाँ गाँव में सीख रही हूँ, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एकदम ईजी तरीके से मम्मी बनाती है और सब्ज़ी मम्मी के साथ बहुत टेस्टी होता है, मैं वही ट्राई कर रही हूँ, जो सोचा कि चलो आप लोग के साथ भी शेयर कर दे रही हूँ। तो मैं अभी यही कर रही हूँ, मैं कुकिंग खुद कर रही हूँ और आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो बस इसी तरीके से आप बना सकते हो। तो अभी देखिए मसाला का कलर देखिए एकदम से चेंज हो जाएगा जब तेल छोड़ देता है मसाला। फिर मैं ऐड करूँगी फ्राई किया हुआ बनाना जो कि मैंने फ्राई करके रखा था, आप देख सकते। और फिर मैं अभी सब्जी को अच्छी तरीके से जो मसाला था उसमें कोट करूँगी। गाइस मैं जो बता रही हूँ बहुत इजी तरीके से आप कोई भी सब्जी बनाते हो, प्रोसेस यही है, बस डिफ़र करता है इतना कि आप किसमें क्या मसाला डालना चाहते हो, बट बस उतना ही डिफ़र है और बाकी प्रोसेस ऑलमोस्ट सब सेम ही है सब्जी का। तो आप देख सकते हो दिन अच्छी तरीके से मैंने कोट कर दिया है, आप देख सकते हो। फिर कोट करने के बाद मैं साथ में ढक के थोड़ी देर पकाऊंगी मसाला और सब्जी को, थोड़ा और फ्राई करूंगी। और फिर मैं अभी ऐड करूंगी नमक। तो फिर नमक मैं हाथ से डालूंगी ताकि एक अंदाज़ मिल जाए प्रॉपर कितना सब्जी में जाएगा नमक। तो मैं स्पून से प्रॉपर नहीं डाल पाती हूँ, तो मैं हाथ से ही नमक डालती हूँ। आप देख सकते हो दोनों अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। तो आ, मैं साइड से स्पून से वो जो लगा है मसाला मैं उसको कोशिश करती हूँ एक तरफ करने का, बट नहीं हो रहा था क्योंकि एक हाथ में मैंने कैमरे को पकड़ा था और एक हाथ से थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी। तो फिर मैं अभी अच्छे तरीके से एक जगह करूँगी मसाले सब्जी। और फिर मैं ऐड करूँगी इसमें पानी। तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करेंगे कि आपको कितना ग्रेवी चाहिए, सेमी ग्रेवी या फुल ग्रेवी, उसके अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। तो बस सब्जी ये फाइव मिनट्स में रेडी हो जाएगी गाइज। आप इसी तरीके से कोई भी सब्जी बना सकते हो। और मैंने देसी स्टाइल में आपको इजी तरी, ईजी तरीके से सब्जी बनाना सिखाया है। जो लोग नहीं जानते हैं वो प्लीज़ मेरा वीडियो देखिएगा, बहुत आसान तरीके से मैंने बताया है। I hope कि आपको अच्छा लगे गाइस।